लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, आलोचना तो मीरा के भक्ति की भी की गई थी, मीरा को भी दिवाना कहा गया था, लेकिन मीरा अपनी भक्ति में, प्रेम में, इश्वास में द्रिड रही, इसलिए तो भवसागर से पार हुई, कल्युक बड़ा अजीब है, लोग कान के कच्चे हैं, धूर्द के बहकावे में आकर, राम को रावन खोशित करते हैं, और रावन को राम, असत्य कितना भी शोर क्यों न मचाले, जीत सदेव सत्य की हुती है, सदकर्मों से वास्ता, और सद्गुरु पर आस्था हो, तो सद्गुरु मार्ग दर्शन कर, मुश्किल पहाडों में भी रास्ता दिखाएंगे, भक्ती में चातक पक्षी जैसे स्वाभी मानता हो, जो वर्शा की पहली बूंद का ही पानी ग्रहन करता है, भले ही उसके सामने जील क्यों ना हो, वह प्यासा रहेगा, लेकिन कहीं और का पानी ग्रहन नहीं करेगा, अपने सद्ग क्यों ना हो, सद्गुरु कृपा अमरिद पूंदे जरूर बरसेंगी, ऐसा सद्गुरु पर द्रड विश्वास रखो, सारे रिष्टे नाते, यह जश्न, यह खुशियां, यह ठाके, सब कुछ शर्ण भंगुर हैं, इस संसार में तुम्हारा कुछ भी नहीं है, कुछ भ तुम्हारे मनुष्य जीवन की सफलता होगी, परोकार वही सफल है, जो निस्वार्थ भाव से और करता भावना बिना किया गया हो, इच्छाएं पूरी हो, इसलिए भक्ती विश्वास प्रेम है, यह सत्य भक्ती नहीं, लेकिन इच्छाएं पूरी भी ना हो, फिर भी यह सत्य भक्ती है, सद्गुरु जानते हैं तुम्हारे ले क्या योक्य है क्या नहीं, श्रध्धा सबुरी, विश्वास की परिक्षाएं भी बहुत होगी, बलकि निश्ठावान, समर्पित, प्रेम भाव भरी, अटूट विश्वास भरी होगी, सद्गुरु वह करेंगे जो तुम्हारे जीवन के लिए परम कल्यान कारी होगा, जिन्हें सद्गुरु का प्यार मिला, फिर भोतिक सुख भुला देते हैं, ना हीरे मूती, ना उचे महल, उन्हें लुभाते हैं, वे कृष्ण दिवानी मीरा जैसे, भक्ती के रंग में रंग जाते हैं, सद्गुर खुश रहो, सबका मालिक एग हम werde एगे से टुश रहो, सद्गुर में पर समझे रंग में पा जाते हैं, वे कृष्ण रहो, सद्गू से य опасते हैं, भировать भाल रंग माल दाने लाल, लंग 주ाते हैं, बाल權 को एगे को दक FAR Yesterday quart Me ये भुख रहे ऑना है झाल झाल